हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका अपने ही यूट्यूब चैनल learning cafe में। आज के वीडियो में बिहार SSC 3rd CGL Rukmini प्रकाशन का सेट 9 शुरू करेंगे। सेट 8 तक का वीडियो चैनल पर अपलोड है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं। अगर आप चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल पे क्लिक कीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। और वीडियो को लाइक करना मत भूलिए, आपके एक लाइक से मेरा मोटिवेशन बना रहता है। तो चलिए सेट 9 को शुरू कर लेते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, नीली क्रांति संबंधित है। नीली क्रांति मछली उत्पादन से संबंधित है। ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा, मछली उत्पादन से। रजत क्रांति अंडा उत्पादन से संबंधित है। पीली क्रांति तिलहन उत्पादन से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति किसी के द्वारा की जाती है? तो मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा, राष्ट्रपति के द्वारा। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 324 के अधीन चुनाव आयोग के गठन का उल्लेख है। चुनाव आयोग चुनाव संबंधी सर्वोच्च संस्था है। भारत के प्रथम चुनाव आयुक्त सुकुमार सेन थे। राज्य जो भारत में रबर उत्पादन में सर्वाधिक योगदान देता है वह कौन सा राज्य है? केरल। केरल राज्य भारत में रबर उत्पादन में सर्वाधिक योगदान देता है। केरल में नारियल का सबसे अधिक उत्पादन होता है। मसालों का उत्पादन सबसे अधिक आंध्र प्रदेश और केरल में होता है। कहवा सबसे अधिक कर्नाटक में उत्पादित होता है। भारत में छोटी इलायची केरल में सबसे अधिक और बड़ी इलायची सिक्किम में सबसे अधिक होती है। भारत में गन्ना का उत्पादन उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक होती है। मंडल आयोग का गठन कब हुआ था? मंडल आयोग का गठन जो है उन्नीस सौ उनासी ईस्वी में हुआ था। ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। वीपी मंडल की अध्यक्षता में एक पिछड़ा वर्ग आयोग बनाया गया जिसे मंडल आयोग नाम से जाना जाता है। किस युद्ध के परिणाम स्वरूप जर्मनी इटली का एकीकरण पूर्ण हुआ? सेडान का युद्ध 1870 के अधीन। सेडान के युद्ध 1870 के परिणाम स्वरूप जर्मनी इटली का एकीकरण पूर्ण हुआ। इटली जर्मनी पर ऑस्ट्रिया का प्रभाव था। जर्मनी के एकीकरण के लिए अनेक युद्ध लड़ा गया जिसमें सेडान का युद्ध अंतिम और सबसे निर्णायक युद्ध था। हिमाद्री नाम किसके लिए प्रयुक्त होता है? ग्रेटर हिमालय के लिए। ग्रेटर हिमालय के लिए हिमाद्री नाम प्रयुक्त होता है। हिमालय की उत्पत्ति टर्शियरी काल में हुआ। हिमालय विश्व की सबसे नवीन वलित पर्वत है। निम्नलिखित में से कौन सा कार्य आरबीआई का नहीं है? रुपये के मूल्य का निर्धारण। ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। रुपये के मूल्य का निर्धारण करना ये आरबीआई का कार्य नहीं है। निम्नलिखित में से कौन भारत में लोकतंत्र के लिए चुनौती है?
राजनीति में धन का प्रयोग, ऑप्शन सी होगा। भारत में लोकतंत्र के लिए चुनौती राजनीति में धन का प्रयोग है। भारत विश्व का सबसे बड़ा लोकतंत्र है। निम्नलिखित में कौन सा भारत की सर्वाधिक ऊंचा पर्वत शिखर है? K two, option B A right answer हो जाएगा। ऑप्शन ए जो है के टू भारत की सर्वाधिक ऊंची पर्वत शिखर है। कंचनजंगा भी हिमालय क्षेत्र में भारत में ऊंची चोटी है। माउंट आबू राजस्थान में अवस्थित है। माउंट आबू में दिलवाड़ा का जैन मंदिर अपनी नक्काशी के लिए विख्यात है। भारत में सबसे ऊंची चोटी कंचनजंगा है। विकास केंद्र उपागम की शुरुआत किस पंचवर्षीय योजना में की गई थी? चतुर्थ पंचवर्षीय योजना, ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। विकास केंद्र उपागम की शुरुआत चतुर्थ पंचवर्षीय योजना में की गई थी। चौथी पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ उनहत्तर से चौहत्तर का लक्ष्य विकास की गति को तेज करना, कृषि उत्पादन के उतार चढ़ाव को नियंत्रित करना तथा विदेशी सहायता की अनिश्चितता के प्रभाव को कम करना था। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसने कहा था महात्मा गांधी क्षणिक भूत की भांति धूल उठाते हैं लेकिन स्तर नहीं? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। 14 अगस्त 1931 को बम्बई में महात्मा गांधी से वार्ता के दौरान डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने कहा था, इतिहास बताता है कि महात्मा गांधी क्षणिक भूत की भांति धूल उठाते हैं लेकिन स्तर नहीं उठाते। 1931 में सरदार वल्लभ भाई पटेल की अध्यक्षता में हुई कांग्रेस के कराची अधिवेशन में मूल अधिकारों एवं आर्थिक कार्यक्रम पर संकल्प पारित किया गया। इसी अधिवेशन में गांधी इरविन पैक्ट को स्वीकार किया गया एवं गांधी जी को द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने की अनुमति प्रदान की गई। इसी समय गांधी जी ने कहा था कि गांधी मर सकते हैं परंतु गांधीवादी नहीं। 1977 के चुनावों में जनता पार्टी का नारा था लोकतंत्र बचाओ। 1977 के चुनावों में जनता पार्टी का नारा था लोकतंत्र बचाओ। 25 जून 1975 को श्रीमती इंदिरा गांधी ने आंतरिक आपातकाल की घोषणा कर दी। जयप्रकाश नारायण के नेतृत्व में संपूर्ण क्रांति का नारा दिया गया उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में। 1977 के लोकसभा चुनाव में जन, जनता दल ने मोरारजी देसाई के नेतृत्व में सरकार बनाई। जनता दल में मतभेद के कारण सरकार अपनी पूरी अवधि नहीं चल सकी। राज्यसभा बजट प्रस्तावों को कितने दिन तक अपने पास रोक सकती है? चौदह दिन तक। भारतीय वास्तुकला में सुर्खी का प्रारंभ हुआ कुषाणों द्वारा। कुषाण काल के दौरान विभिन्न स्थापत्यों में सुर्खी के प्रयोग का साक्ष्य मिलता है। निम्नलिखित में से कौन सा एक स्वरोजगार कार्यक्रम है?
स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना, ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना एक स्वरोजगार कार्यक्रम है। श्री अटल बिहारी वाजपेयी द्वारा स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना एक अप्रैल उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी को शुरू की गई। प्रधानमंत्री रोजगार योजना उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में शुरू किया गया। रोजगार आश्वासन योजना उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में शुरू किया गया। सामुदायिक विकास कार्यक्रम 2 अक्टूबर उन्नीस सौ बावन ईस्वी में चलाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, अनुसूचित जाति के लिए लोकसभा की कितनी सीटें आरक्षित हैं? अनुसूचित जाति के लिए लोकसभा में चौरासी सीटें आरक्षित हैं, ऑप्शन सी हो जाएगा चौरासी। अनुसूचित जनजाति के लिए लोकसभा में सैंतालीस सीटें आरक्षित हैं। लोकसभा में अधिकतम पाँच सौ बावन सदस्य हो सकते हैं। वर्तमान में लोकसभा में पाँच सौ तैंतालीस सदस्य हैं। भारत में कृषि जन्य पदार्थों हेतु दिया जाने वाला श्रेणी मापदंड क्या है? एगमार्क। भारत में कृषि जन्य पदार्थों हेतु दिया जाने वाला श्रेणी मापदंड एगमार्क है। केंद्रीय एगमार्क प्रयोगशाला नागपुर में स्थित है। भारतीय संविधान में मूल रूप से कितने मौलिक अधिकार प्रदान किए गए थे? सात। भारतीय संविधान में मूल रूप से सात मौलिक अधिकार प्रदान किए गए थे। संपत्ति के अधिकार को चौवालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर के द्वारा समाप्त कर दिया गया। एक गठबंधन सरकार से अभिप्राय है दो या अधिक राजनीतिक दलों के गठजोड़ से निर्मित सरकार। सूचना का अधिकार एक कानून है जो लोगों को अनुमति प्रदान करता है, जो लोगों को सरकार क्या कर रही है ये अनुमति प्रदान करता है। तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बिहार के इतिहास पर प्रथम ग्रंथ के रचनाकार थे अली मोहम्मद शाह अजीमाबादी, ऑप्शन डी हो जाएगा। दो गज जमीन अब्दुल समद द्वारा उर्दू भाषा में रचित प्रमुख कृति है। प्रसिद्ध गजल सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है के रचयिता राम प्रसाद बिस्मिल नहीं बल्कि शायर बिस्मिल अजीमाबादी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कृषि उपजों के न्यूनतम समर्थित मूल्य की संस्तुति किसके द्वारा की जाती है? सी ए सी पी द्वारा, ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। कृषि उपजों के न्यूनतम समर्थित मूल्य की संस्तुति सी ए सी पी द्वारा की जाती है। कृषि मूल्य आयोग का गठन उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, निम्नलिखित में से कौन सा ऊर्जा का गैर परंपरागत स्रोत नहीं है? तो कोयला, कोयला जो है ये ऊर्जा का परंपरागत स्रोत है। ऊर्जा का गैर परंपरागत स्रोत जो है कोयला नहीं है। ऊर्जा का मुख्यतः दो स्रोत है, परंपरागत स्रोत जिसमें कोयला, डीजल, पेट्रोल ये सब आते हैं। दूसरा जो है गैर परंपरागत स्रोत, तो इसमें जो है गैर परंपरागत स्रोत को नवीकरणीय स्रोत के नाम से भी जाना जाता है, जिसमें सौर ऊर्जा, बायोगैस, पन बिजली ये सभी आते हैं। गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत को पुनः उपयोग में लाया जा सकता है।
कोंकण तट निम्न में किनके बीच स्थित है? गोवा तथा दमन। कोंकण तट गोवा तथा दमन के बीच स्थित है। कोंकण तट पश्चिमी घाट में अवस्थित है। मालाबार तट केरल में अवस्थित है। एमनेस्टी इंटरनेशनल निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? मानव अधिकार से। एमनेस्टी इंटरनेशनल मानव अधिकार से संबंधित है। एमनेस्टी इंटरनेशनल की स्थापना का उद्देश्य विश्व में मानव अधिकार की रक्षा करना है। इसका मुख्यालय लंदन शहर में अवस्थित है। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की स्थापना उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में किया गया। नगरीय क्षेत्रों में मुख्यतः कौन सी बेरोजगारी पाई जाती है? नगरीय क्षेत्रों में मुख्यतः शिक्षित बेरोजगारी पाई जाती है। ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा शिक्षित बेरोजगारी। बेरोजगार वह है जिसमें काम करने की इच्छा शक्ति हो पर काम नहीं मिलता है। व्यक्ति को काम उसके योग्यता के अनुरूप नहीं मिल रहा हो। और चक्रीय बेरोजगारी जो है ये औद्योगिक क्षेत्र में आती है। लोकतांत्रिक सुधारों का संबंध होना चाहिए। लोकतांत्रिक सुधारों का संबंध कुशासन से होना चाहिए, तो ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा कुशासन। भारत में कहाँ झूम कृषि की जाती है? भारत में झूम कृषि उत्तर पूर्वी भारत में की जाती है। ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा उत्तर पूर्वी भारत। झूम कृषि को अलग अलग शब्दावली से भी अलग अलग स्थानों पर जाना जाता है। झूम की खेती पर्यावरण की दृष्टि से हानिकारक है। झूम खेती मुख्यतः पहाड़ी क्षेत्र के आदिवासी करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा हिंदुस्तान फर्टिलाइजर्स कॉरपोरेशन लिमिटेड के अधीन नहीं है? कामरूप। कामरूप असम का प्राचीन नाम है। हीराकुंड परियोजना निम्नलिखित में से किस नदी पर स्थित है? हीराकुंड परियोजना महानदी पर स्थित है। ऑप्शन सी हो जाएगा महानदी पर। हीराकुंड बांध विश्व की सबसे लंबी नदी बांध है। भारत का सबसे ऊंचा बांध टिहरी बांध है। भाखड़ा नांगल भारत की प्रथम कंक्रीट बांध है। दामोदर घाटी बहुउद्देशीय परियोजना भारत की प्रथम बहुउद्देशीय प्रोजेक्ट है। निम्नलिखित में से कौन सरकार के तीसरे अंग के रूप में जाना जाता है? सर्वोच्च न्यायालय को सरकार के तीसरे अंग के रूप में जाना जाता है। ऑप्शन सी हो जाएगा सर्वोच्च न्यायालय। विधायिका को लोकतंत्र का प्रथम अंग माना जाता है। कार्यपालिका को लोकतंत्र का दूसरा अंग माना जाता है और सर्वोच्च न्यायालय को तीसरा अंग। प्रेस को लोकतंत्र का चतुर्थ अंग माना जाता है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 50 में विधायिका को न्यायपालिका से अलग रखने का निर्देश है। इंडिया डिवाइडेड पुस्तक के लेखक थे। इंडिया डिवाइडेड पुस्तक के लेखक डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। ऑप्शन डी हो जाएगा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद।
नदी जो दक्षिण भारत की गंगा के नाम से जानी जाती है वो कौन सी नदी है? कावेरी नदी। कावेरी नदी को दक्षिण भारत की गंगा कहा जाता है। गोदावरी नदी को दक्षिणी गंगा या वृद्ध गंगा कहा जाता है। श्रीरंगपट्टनम कावेरी नदी पर अवस्थित है। श्रीरंगपट्टनम जो है मैसूर राज्य की राजधानी और टीपू सुल्तान का शहीद स्थल भी है। राजनीतिक दलों को चिन्ह कौन वितरित करता है? चुनाव आयोग। राजनीतिक दलों को चुनाव चिन्ह चुनाव आयोग वितरित करता है। चुनाव आयोग एक संवैधानिक निकाय है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 324 में चुनाव आयोग के संबंध में उपबंध है। अनुच्छेद 324 से 329 चुनाव से संबंधित है। भारत की प्रथम महिला मुख्य चुनाव आयुक्त श्रीमती रमा देवी थी। अगला क्वेश्चन देखिए, हाल ही में भारत ने किस देश के साथ शिक्षा के क्षेत्र में सहयोग के लिए समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? मालदीव के साथ। पुराणों का अध्ययन करने वाला प्रथम मुसलमान था अलबरूनी। अबू रेहान अलबरूनी 1017 ईस्वी में महमूद गजनवी के साथ भारत आया था। भारत के बारे में अलबरूनी ने एक पुस्तक किताब उल हिंद लिखा। नेक्स्ट क्वेश्चन, 1905 में बनारस में हुए अखिल भारतीय कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता किसके द्वारा की गई? गोपाल कृष्ण गोखले के द्वारा। बनारस कांग्रेस अधिवेशन में स्वदेशी का प्रस्ताव रखा गया था। गोपाल कृष्ण गोखले भारत के उदारवादी नेता थे। गोपाल कृष्ण गोखले ने लॉर्ड कर्जन की तुलना औरंगजेब से किया। 1905 ईस्वी में गोखले ने भारतीय सेवा समाज की स्थापना की। राष्ट्रीय आदर्श वाक्य सत्यमेव जयते किस ग्रंथ से लिया गया है? मुंडकोपनिषद से। उपनिषद का अर्थ है निष्ठापूर्वक पास बैठना। महात्मा गांधी ने डांडी यात्रा प्रारंभ की। महात्मा गांधी ने डांडी यात्रा 12 मार्च 1930 को प्रारंभ की। तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, 12 मार्च 1930 को। साबरमती आश्रम से गांधी जी ने अपने 78 समर्थक के साथ 12 मार्च 1930 को पदयात्रा शुरू की। 6 अप्रैल 1930 को डांडी में नमक कानून तोड़कर सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू की। शैलकृत मंदिर है, शैलकृत मंदिर कैलाश मंदिर एलोरा है। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, कैलाश मंदिर एलोरा। एलोरा के कैलाश मंदिर का निर्माण कृष्ण प्रथम ने किया। एलोरा महाराष्ट्र के औरंगाबाद जिला में अवस्थित है। भारत में राष्ट्रीय पर्यावरण इंजीनियरिंग शोध संस्थान स्थापित है। भारत में राष्ट्रीय पर्यावरण इंजीनियरिंग शोध संस्थान नागपुर में स्थापित है। ऑप्शन बी हो जाएगा नागपुर में। राष्ट्रीय अग्निशामक महाविद्यालय नागपुर में अवस्थित है। भारत भवन भोपाल में स्थित है। विज्ञान भवन नई दिल्ली में अवस्थित है। बीसीसीआई द्वारा भारतीय महिला क्रिकेट टीम सीनियर के मुख्य कोच के रूप में किसे नियुक्त करने की घोषणा की गई?
रमेश पवार को। बिहार राज्य में शहरीकरण की दर कितनी है? बिहार राज्य में शहरीकरण की दर ग्यारह पॉइंट दो नौ प्रतिशत है। तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा ग्यारह पॉइंट दो नौ प्रतिशत। और देश में शहरीकरण का प्रतिशत जो है इकतीस पॉइंट दो प्रतिशत है। RAW a history of India's covert operations नामक पुस्तक किसने लिखा है? यतीश यादव ने। केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान द्वारा शुरू किए गए 100 दिवसीय पठन अभियान का नाम क्या है? पढ़े भारत। भारतीय सेना ने निम्नलिखित में से किस शहर में क्वांटम कंप्यूटिंग प्रयोगशाला और centre for artificial intelligence A one की स्थापना की है? महू में। ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा महू। शिक्षा मंत्रालय तथा महिला एवं बाल विकास मंत्रालय ने किस संस्था की साझेदारी में कन्या शिक्षा प्रवेश उत्सव अभियान शुरू किया है? यूनिसेफ में। ऑप्शन बी होगा यूनिसेफ। पीसी महालनोबिस पुरस्कार से सम्मानित प्रथम व्यक्ति है सी रंगराजन। वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस के भारत पाक युद्ध में इस्तेमाल किए गए किस विमान को आधुनिक स्वरूप के साथ भारतीय वायुसेना में शामिल किया जाएगा? डकोटा को। ऑप्शन बी होगा डकोटा। संप्राय मैदान संबंधित है नदी से। संप्राय मैदान का निर्माण नदी द्वारा होता है। गतिशील वैद्युत आवेश पैदा करता है चुंबकीय क्षेत्र। गतिशील वैद्युत आवेश चुंबकीय क्षेत्र पैदा करता है। आवेश यदि विराम हो तो केवल विद्युत क्षेत्र उत्पादन करता है। प्राकृतिक चुंबक लोहे का ऑक्साइड है। कृत्रिम चुंबक लोहा, इस्पात, कोबाल्ट आदि से बनाया जाता है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित जीवाणुओं को उनके रोग के साथ सुमेलित करें और सही विकल्प को चुनें। तो चलिए चुनाव कर लेते हैं। यहाँ पे रोग का कारण और उस कारण से कौन सा रोग होता है वो आपको मिलान करना है। तो ऑप्शन ए देखिए, ट्रिपोनीमा पैलेडियम के कारण सिफिलिस रोग होता है। इसके बाद यर्सिनिया पेस्टिस के कारण प्लेग रोग होता है। बेसिलस एंथ्रेसिस के कारण एंथ्रेक्स रोग, विब्रियो कॉलेरी के कारण कॉलेरा रोग। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। परावर्तित प्रकाश में ऊर्जा, परावर्तित प्रकाश में ऊर्जा आपतन कोण पर निर्भर नहीं करती है। ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा, आपतन कोण पर निर्भर नहीं करती है। पादपों में मूल रेमो, पादपों में मूल रोमों द्वारा जल जिस प्रक्रिया से अवशोषित किया जाता है वह कहलाती है परासरण। निम्नलिखित में से किस कारण से वनों के विशाल क्षेत्र रखने की आवश्यकता है?
भूवैज्ञानिक संतुलन के लिए भूवैज्ञानिक संतुलन के लिए वनों के विशाल क्षेत्र रखने की आवश्यकता है। वन को धरती का पुत्र कहा जाता है। वन की अधिक रोपण पर्यावरण की दृष्टि से अच्छा है। वनस्पति तेलों को संतृप्त वसाओं में परिवर्तित करने के लिए किस गैस का प्रयोग किया जाता है? H2 का प्रयोग किया जाता है। यदि निर्वात में प्रकाश का वेग c हो तो म्यू इक्वल टू 1.5 पदार्थ वाले माध्यम में प्रकाश का वेग होगा, तो इसमें प्रकाश का वेग टू बाई थ्री सी होगा। ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक नाम है, ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक नाम कैल्शियम हाइपोक्लोराइट है। ऑप्शन बी हो जाएगा कैल्शियम हाइपोक्लोराइट। प्रकाश किरण पुंज जो अत्यंत दिशिक हो कहलाती है, लेजर कहलाती है। निम्नलिखित में कौन द्वितीयक प्रदूषक है? स्मॉग द्वितीयक प्रदूषक है। ऑप्शन ए हो जाएगा स्मॉग। प्राथमिक प्रदूषक ज्वालामुखी विस्फोट से राख, carbon monoxide, sulphur dioxide, nitrogen oxide, carbon oxide, ये सभी प्राथमिक प्रदूषक हैं। दूध को मथने से क्रीम के अलग हो जाने का कारण है अपकेंद्री बल। अपकेंद्री बल का अन्य उदाहरण सूर्य के चारों ओर ग्रहों की गति, इलेक्ट्रॉन का नाभिक के चारों ओर घूमना। निम्नलिखित में से किस युग्म में खुला परिसंचरण तंत्र पाया जाता है? कॉकरोच और सिल्वर फिश में। कॉकरोच आर्थ्रोपोडा संघ का जीव है। कॉकरोच के हृदय में तेरह कक्ष होते हैं। क्रॉस लिंक्ड पॉलीमर का उदाहरण है बैकेलाइट। बैकेलाइट जो है ये क्रॉस लिंक्ड पॉलीमर का उदाहरण है। एक जेट इंजन की कार्य प्रणाली निम्नलिखित के संरक्षण पर निर्भर करती है। रेखीय संवेग के संरक्षण पर एक जेट इंजन की कार्यप्रणाली निर्भर करती है। ऑप्शन सी हो जाएगा रेखीय संवेग। ग्रहों की गति के नियम प्रतिपादित किए गए थे केपलर द्वारा। ग्रहों की गति के नियम केपलर द्वारा प्रतिपादित किए गए। प्रत्येक ग्रह सूर्य के चारों ओर दीर्घवृत्ताकार कक्षा में परिक्रमा करता है। प्रत्येक ग्रह सूर्य की कक्षा के एक फोकस बिंदु पर स्थित होता है। कुष्ठ रोग उत्पन्न होता है। कुष्ठ रोग जीवाणु द्वारा उत्पन्न होता है। ऑप्शन ए हो जाएगा जीवाणु द्वारा। कुष्ठ रोग तंत्रिका तंत्र एवं त्वचा को प्रभावित करता है। अम्ल वर्षा के लिए उत्तरदायी गैसीय प्रदूषक है सल्फर डाइऑक्साइड। जीन द्वारा नियंत्रित होता है। जीन द्वारा अनुवांशिकता नियंत्रित होता है, न कि प्रोटीन संश्लेषण। ऑप्शन ए हो जाएगा अनुवांशिकता, न कि प्रोटीन संश्लेषण। निम्नलिखित में से कौन सी गैस वायुमंडलीय प्रदूषक है? Sulphur dioxide. हड्डियों में जमा मुख्य खनिज तत्व होता है कैल्शियम, ऑप्शन डी हो जाएगा। हड्डियों में जमा मुख्य खनिज तत्व कैल्शियम है। हड्डियां ट्राई कैल्शियम फॉस्फेट का बना होता है। पानी का त्रिगुणात्मक बिंदु होता है दो सौ तिहत्तर पॉइंट एक छः डिग्री केल्विन। एगार प्राप्त किया जाता है, एगार जो है शैवाल से प्राप्त किया जाता है। इसके बाद दिए गए ग्राफ से चार सेकेंड में चली गई दूरी क्या है? तो चार सेकेंड में चली गई दूरी जो है सोलह मीटर है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा सोलह मीटर। एक उत्तल लेंस से 20 सेंटीमीटर की दूरी पर रखे बिंब का प्रतिबिंब कहाँ बनेगा? यदि लेंस की क्षमता प्लस टू डायोप्टर है, माइनस तैंतीस पॉइंट तीन सेंटीमीटर। माइटोकॉन्ड्रिया का मुख्य कार्य है कोशिका में, माइटोकॉन्ड्रिया का मुख्य कार्य कोशिका में रेस्पिरेशन करना है। ऑप्शन डी हो जाएगा रेस्पिरेशन करना। माइटोकॉन्ड्रिया की खोज अल्टमैन ने अठारह सौ छियासी ईस्वी में की थी। बेंडा ने इसका नाम माइटोकॉन्ड्रिया दिया था। इसके बाद देखिए रीजनिंग और मैथमेटिक्स का क्वेश्चन है, तो टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करके आप इस पीडीएफ को डाउनलोड कीजिए। डाउनलोड करने के बाद मैथमेटिक्स और रीजनिंग का क्वेश्चन सॉल्व कीजिए, या वीडियो को रोक करके वीडियो को पॉज करके आप क्वेश्चन सॉल्व कीजिए। सॉल्व करने के बाद इसका जो राइट आंसर है वो मैं टिक कर देता हूँ, तो सॉल्व करने के बाद आप सही उत्तर मिला लीजिएगा। अनुक्रम पाँच पंद्रह पैंतालीस एक सौ पैंतीस तीन सौ पंचानवे बारह सौ पंद्रह छत्तीस सौ पैंतालीस में गलत पैटर्न में फिट न होने वाली संख्या जो है वो कौन सी है? तो तीन सौ पंचानवे। एक सौ छिहत्तर मीटर परिधि वाले किसी वृत्ताकार पार्क के बाहर चारों ओर एक सात मीटर चौड़ी सड़क बनाई गई है। सड़क का क्षेत्रफल होगा, तो सड़क का क्षेत्रफल एक हज़ार तीन सौ छियासी वर्ग मीटर होगा। क्वेश्चन नंबर अठहत्तर देखिए, अठहत्तर का राइट आंसर जो होगा ऑप्शन डी। इसके बाद उनासी, उनासी का जो है सही उत्तर ऑप्शन ए हो जाएगा जीरो। अस्सी देखिए, क्वेश्चन नंबर अस्सी को सॉल्व करने के बाद ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा वन बाई एक बाई सोलह। क्वेश्चन नंबर इक्यासी का राइट आंसर ऑप्शन डी होगा पैंतालीस। क्वेश्चन नंबर बिरासी का सही उत्तर ऑप्शन बी होगा एक सौ पचास रुपया। तिरासी का राइट आंसर ऑप्शन बी होगा तेईस। क्वेश्चन नंबर चौरासी, चौरासी का राइट आंसर ऑप्शन डी होगा आठ वर्ष। पचासी का सही उत्तर ऑप्शन सी होगा तेरह। इसके बाद क्वेश्चन नंबर छियासी देखिए, छियासी का राइट आंसर ऑप्शन ए होगा दस। सतासी का सही उत्तर ऑप्शन बी होगा चार रेशियो तीन। क्वेश्चन नंबर अट्ठासी का राइट आंसर ऑप्शन बी होगा पचास रुपया। नवासी का सही उत्तर ऑप्शन ए होगा बीस प्रतिशत। क्वेश्चन नंबर नब्बे, तो नब्बे का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा बहत्तर सौ रुपया। इक्यानवे का राइट आंसर ऑप्शन ए होगा उनचास पॉइंट छः प्रतिशत। बिरानवे देखिए, बिरानवे का राइट आंसर ऑप्शन बी होगा तीन पूर्णांक वन बाई तीन। क्वेश्चन नंबर तिरानवे का राइट आंसर ऑप्शन ए सात सौ चालीस रुपया। चौरानवे, चौरानवे का राइट आंसर ऑप्शन ए होगा बासठ हज़ार पाँच सौ। पंचानवे का राइट आंसर ऑप्शन डी होगा तीन सौ साठ रुपया।
क्वेश्चन नंबर छियानवे का राइट आंसर ऑप्शन बी होगा दो। संतानवे का राइट आंसर ऑप्शन ए बहत्तर किलोमीटर पर घंटा। अंठानवे का राइट आंसर ऑप्शन ए सात रेशियो आठ। क्वेश्चन नंबर निन्यानवे का राइट आंसर जो है ऑप्शन ए होगा अठहत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन एक सौ का right answer option B two point five. इसके बाद रीजनिंग का क्वेश्चन है तो टेलीग्राम से आप जो है इसका पीडीएफ डाउनलोड कीजिए या क्वेश्चन को रोक करके, वीडियो को रोक करके, वीडियो को पॉज करके क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए। मैं इसका राइट आंसर टिक कर देता हूं और आप अपना जो स्कोर है वो मिला लीजिएगा कितना सही हुआ, और मिलाने के बाद अपना स्कोर कमेंट करके बताइए। एक सौ एक और एक सौ दो जो निर्देश दिया गया है ये पढ़ के आपको सॉल्व करना है। तो एक सौ एक का राइट आंसर ऑप्शन सी होगा और एक सौ दो का राइट आंसर ऑप्शन डी होगा। क्वेश्चन नंबर एक सौ तीन का राइट आंसर ऑप्शन सी। एक सौ चार देखिए, एक सौ चार का राइट आंसर ऑप्शन सी होगा और एक सौ पाँच का राइट आंसर ऑप्शन डी होगा अध्यापक। Question number एक सौ छः राइट आंसर ऑप्शन डी होगा बारह रेशियो पैंतीस। निर्देश पढ़ के एक सौ सात और आठ को सॉल्व करना है तो पढ़ लीजिए निर्देश। एक सौ सात का राइट आंसर जो है ऑप्शन बी होगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर एक सौ आठ का सही उत्तर option D. Question number एक सौ नौ ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। एक सौ दस का राइट आंसर जो है ऑप्शन बी होगा यहाँ पे बाईस और छः। निर्देश को पढ़ के एक सौ ग्यारह से पंद्रह तक सॉल्व करना है तो पढ़िए निर्देश को। क्वेश्चन नंबर एक सौ ग्यारह का राइट आंसर ऑप्शन बी होगा पाँच। इसके बाद क्वेश्चन नंबर एक सौ बारह का सही उत्तर ऑप्शन बी होगा ग्यारह। इसके बाद चलिए एक सौ तेरह देखिए, क्वेश्चन नंबर एक सौ तेरह का राइट आंसर ऑप्शन ए एक सौ। क्वेश्चन नंबर एक सौ चौदह का राइट आंसर ऑप्शन बी होगा सैंतीस। एक सौ पंद्रह का सही उत्तर ऑप्शन ए एक सौ छिहत्तर। इसके बाद एक सौ सोलह का राइट आंसर ऑप्शन डी होगा गाय। एक सौ सत्रह देखिए, एक सौ सत्रह का जो है सही उत्तर आपको यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन ऑप्शन बी होगा राइट आंसर, एक सौ सत्रह का ऑप्शन बी। इसके बाद क्वेश्चन नंबर एक सौ अठारह right answer option A. Question number एक सौ उन्नीस, एक सौ उन्नीस का जो है सही उत्तर ऑप्शन बी हो जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर एक सौ बीस का सही उत्तर ऑप्शन ए सत्ताईस, एक सौ इक्कीस का ऑप्शन सी बाईस एल, एक सौ बाईस का ऑप्शन ए होगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर एक सौ तेईस राइट आंसर ऑप्शन डी निर्धारित नहीं किया जा सकता है। एक सौ चौबीस का सही उत्तर ऑप्शन बी, एक सौ पच्चीस का ऑप्शन डी, एक सौ छब्बीस का राइट आंसर ऑप्शन बी होगा सोमवार। इसके बाद एक सौ सत्ताईस का राइट आंसर जो है ऑप्शन बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एक सौ अट्ठाईस देखिए, एक सौ अट्ठाईस का सही उत्तर ऑप्शन बी होगा केवल तर्क दो ठोस है। एक सौ उनतीस का सही उत्तर ऑप्शन ए भतीजा, एक सौ तीस का राइट आंसर ऑप्शन बी साठ होगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर एक सौ इकतीस, एक सौ इकतीस का राइट आंसर ऑप्शन डी, एक सौ बत्तीस का ऑप्शन ए, क्वेश्चन नंबर 133 का ऑप्शन डी होगा, इनमें कोई नहीं। 134 का राइट आंसर जो है ऑप्शन सी होगा, मंगलवार। इसके बाद निर्देश को पढ़िए। पढ़ने के बाद क्वेश्चन नंबर 135 का राइट आंसर ऑप्शन सी, केवल निष्कर्ष 4 ठीक है। 136 का राइट आंसर जो है ऑप्शन डी हो जाएगा। 137 देखिए, 137 का सही उत्तर ऑप्शन ए। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ये निर्देश को पढ़िए। पढ़ने के बाद क्वेश्चन नंबर 138, तो 138 का राइट आंसर ऑप्शन बी। 139 का सही उत्तर ऑप्शन बी होगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 140, 140 का राइट आंसर ऑप्शन ए 41। इसके बाद 141 का राइट आंसर ऑप्शन बी 200 होगा। क्वेश्चन नंबर 142 का सही उत्तर ऑप्शन बी होगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 143 देखिए, 143 का ऑप्शन ए, 144 का ऑप्शन सी, 145 का सही उत्तर जो है ऑप्शन बी होगा 5 किलोमीटर। 146 का सही उत्तर ऑप्शन बी होगा पुत्र। इसके बाद 147 का सही उत्तर ऑप्शन बी होगा। इसके बाद 148 देखिए, क्वेश्चन नंबर 148 का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एक सौ उनचास का जो है सही उत्तर ऑप्शन बी हो जाएगा 8। क्वेश्चन नंबर 150 का जो है राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा रवि। तो दोस्तों आज के वीडियो में सेट 9 कंप्लीट हो गया। तो कैसा लगा ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइए। क्या वीडियो आपको अच्छा लगा या लगता है कि ये वीडियो आपके साथ साथ आपके उन फ्रेंड्स को भी हेल्प कर सकता है, तो अपने दोस्तों के साथ वीडियो शेयर कीजिए। अगर कोई डाउट है या कोई सवाल है तो कमेंट सेक्शन में लिखिए। पिछले वाले वीडियो में इससे पहले चैनल पर बिहार SSC CGL Spark publication का प्रैक्टिस सेट हमने कंप्लीट करा दिया है। प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं या चैनल के प्लेलिस्ट में जाके आप वो वीडियो सब देख लीजिएगा। तो चलिए अब मिलते हैं नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।